दस साल पहले नरेंद्र मोदी जी ने देश के सामने अलग अलग तरह की बातें की, वो पूर्णता की ओर नहीं है। एक परिवार ऐसा नहीं है जहां बेरोजगारी नहीं है, एक परिवार ऐसा नहीं है जो किसान परिवार जो कर्ज में नहीं है, एक परिवार ऐसा नहीं है जो महंगाई की मार से बचा है, एक भी परिवार का व्यक्ति ऐसा सत्तर प्रतिशत घरों के बच्चे आजकल नशे में किसी न किसी रूप से परेशान है। तो ऐसा देश नरेंद्र मोदी जी के राज में बना और अल्टीमेटली जो बोला वो हुआ नहीं और जो नहीं बोला वो हुआ। तो राहुल जी की यात्रा चूंकि तीन तारीख को यहाँ पर शिवपुरी में और आसपास गुना और gwalior से होते हुए आगे जाएगी, उसको लेकर आज एक अहम मीटिंग थी और सबको काम का वितरण और स्वागत सत्कार की व्यवस्थाओं के जायजा और जिम्मेवारियों का आकलन करने के लिए मैं आज यहाँ आया था। तो जरूर है इस बार इस अवसर पर कि जो उत्साह है वर्करों में, जो नेताओं में, जो हमारे वरिष्ठजनों में अद्भुत है, अकल्पनीय है। मैं आपके माध्यम से शहर के निवासियों को, जिले के निवासियों को, सभी आसपास के परिवारजनों से आग्रह करता हूं कि ऐतिहासिक क्षण है जब एक व्यक्ति ऐसा जिन्होंने प्रेम, प्यार, मोहब्बत और एक मानवता की रक्षा के लिए आधुनिक भारत में पिछले सौ साल में नहीं हुआ, दो सौ साल में नहीं हुआ, जो पद यात्रा करते हुए कन्याकुमारी से कश्मीर तक गया है। और उद्देश्य सिर्फ एक ही था कि देश में सहिष्णुता रहे, प्रेम रहे, प्यार रहे, जैसा प्राचीन भारत का इतिहास है वैसा देश आगे आधुनिक भारत, भविष्य का भारत बने। आज जो उद्देश्य है वो मैंने पहले आपको अवगत कराया। अभी मोहन यादव जी जब से बने हैं, पिछली बार जब मैंने आपसे बात की थी तब बहुत सी बातें सरकार और कांग्रेस को लेके भी की थी और ये कहा था कि जो जीता वो सिकंदर। अभी मैं अनुरोध करना चाहता हूं कि ये मुख्यमंत्री जो हमारे बने हैं, असल में जनादेश देके नहीं बने हैं। जनादेश शिवराज जी के नाम पे मिला था और भारतीय जनता पार्टी उनके चेहरे पे ही जो भी बातें प्रदेश को कही गई थी वो कही थी। ये अलग बात है कि पर्ची एक निकली, नरेंद्र मोदी जी ने भेजी और शिवराज जी से पढ़वा दी कि ये देखो कौन है, पर्ची में से नाम निकला मोहन यादव जी का, यानी पर्ची के मुख्यमंत्री है। ये मुख्यमंत्री विधायकों के चुने हुए नहीं है, ये पर्ची के नरेंद्र मोदी जी के निर्देश और आदेश के मुख्यमंत्री है। तो ऐसे में स्वाभाविक है कि पर्ची के मुख्यमंत्री से क्या अपेक्षा है। दो, दो महीने में भूत के पांव पालने दिख रहे हैं। क्राइम अद्भुत है, अकल्पनीय है। आप सबके सामने भी एक व्यक्ति के लिए बीजेपी के पार्षद ने उसके भाई की हत्या कर दी, मैंने एसपी को बोला, वो उस उनके तर्क दे रहा था। ऐसे ही कल एक बेटी की हत्या हुई और उसकी मां पर गोलियां कल gwalior में चली। कल एक पांच साल की बच्ची के साथ बलात्कार इंदौर में हुआ। मतलब क्राइम में मध्य प्रदेश तीस साल में इन दो महीने में सबसे ज्यादा है। ये पर्ची के मुख्यमंत्री के राज में पिछले, जब मैं पिछली बार आपसे मिला था और अब मिल रहा हूं, एक महीने के अंदर पंद्रह हजार करोड़ रुपए का कर्जा नया ले लिया है।
ये पर्ची के मुख्यमंत्री जब से बने, आप ये टोल नाकों से निकलो तो जो पैसा पहले लगता था तब भी क्राइम था, ये करप्शन था, अब उसका सीधा डबल हो गया। कहीं भी आप देखो कि लूट की छूट एक तरह से बीजेपी को मिल चुकी है। तो पर्ची के मुख्यमंत्री ने केसीसी, क्राइम, करप्शन और कर्ज, इस पे पूरा फोकस कर रखा है। जो मैं मानता हूं ये आने वाले भविष्य के लिए खतरनाक है।
मध्यप्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष jitu patwari ने आज शिवपुरी में bharat jodo nyay yatra की तैयारियों को लेकर सभी साथियों के साथ संवाद किया। पटवारी ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर दावा किया है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस पंद्रह से ज्यादा लोकसभा सीटें जीतेगी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari ने कहा कि लोकसभा चुनाव को लेकर मध्य प्रदेश के 80 परसेंट उम्मीदवारों की सूची फाइनल हो गई है। पंद्रह मार्च से पहले प्रत्याशियों की घोषणा कर दी जाएगी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari ने बुधवार को यह बात शिवपुरी में पत्रकारों से चर्चा के दौरान कही। पटवारी ने बताया कि आगामी तीन मार्च को राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए शिवपुरी जिले में आ रहे हैं। इस दौरान शिवपुरी में भारत छोड़ो न्याय यात्रा के जरिए वह लोगों से मुलाकात करेंगे। पत्रकार वार्ता के दौरान कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari से जब यह पूछा गया कि आप आगामी लोकसभा चुनाव लड़ेंगे क्या, तो उन्होंने कहा, पार्टी जो निर्देश देगी उसका पालन करूंगा। मैं पार्टी का सिपाही हूं, पार्टी के निर्देश सिर माथे पर। जब उनसे पूछा गया कि दिग्विजय सिंह और कमलनाथ भी लोकसभा चुनाव लड़ेंगे क्या, तो उन्होंने कहा कि जो पार्टी निर्देश देगी वह भी उसी का पालन करेंगे। पटवारी ने केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह पर निशाना साधते हुए कहा कि अमित शाह ने कांग्रेस मुक्त बूथ करने की बात जो कही थी वह उनकी भावना अहंकार की भावना है। रावण ने जिस तरह से मैं की बात कही थी उनकी भावना भी रावण की जैसी है। पटवारी ने केंद्र की मोदी सरकार पर आरोप लगाए कि बीते दस साल के शासन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो बातें और वादे जनता से किए थे उन वादों को पूरा नहीं किया है। आज किसान कर्ज में डूबा हुआ है, महंगाई से जनता परेशान है, लाखों लोग बेरोजगार घूम रहे हैं, युवाओं को रोजगार नहीं मिला तो वह नशे की लत में जा रहे हैं। इस और केंद्र सरकार का कोई ध्यान नहीं है। इन सब मुद्दों को लेकर ही कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। पटवारी ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बनाए गए मोहन यादव पर्ची के मुख्यमंत्री हैं। नरेंद्र मोदी ने जो पर्ची मध्य प्रदेश में भेजी उसे पर्ची से उनका नाम निकला। मोहन यादव को जनादेश नहीं मिला है, जबकि शिवराज सिंह को जनादेश मिला था, लेकिन एक पर्ची से मोहन यादव का नाम निकला। मैं उनको पर्ची वाला मुख्यमंत्री कहता हूं। प्रदेश की मोहन यादव सरकार पर निशाना साधते हुए jitu patwari ने कहा कि दो महीने में जनता त्रस्त हो गई है। पूरे प्रदेश में अपराध चरम पर है, जनता के कोई काम नहीं हो रहे हैं।
बढ़ते अपराध के अलावा प्रदेश के नाकों पर भ्रष्टाचार चरम पर है। मध्य प्रदेश में पंद्रह हजार करोड़ से ज्यादा का कर्ज अभी दो महीने के दौरान ही मोहन यादव सरकार ने ले लिया है। इस तरह से यह केसीसी की सरकार है, जिसमें क्राइम, करप्शन और कर्ज वाली ये सरकार है। राहुल गांधी की यात्रा की तैयारियों पर कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करते हुए jitu patwari ने कहा कि पहले यहां जब भी कांग्रेस का कोई कार्यक्रम होता था तो उसका श्रेय दूसरे लोग ले जाते थे। भीड़ कांग्रेस करती थी और जब दिल्ली में चर्चा होती थी तो दूसरे लोग कहते थे कि मेरे अनुयायी हैं। अब अगर कांग्रेस भीड़ करेगी तो उसका श्रेय आप लोगों को ही मिलेगा, कोई आपकी मेहनत का श्रेय नहीं ले पाएगा।